क्योंकि इस स्विफ्ट को लेके बहुत सारे मार्केट में रूमर्स हैं। पाँच पॉइंट में मैं आपको बता दूंगा कि इस स्विफ्ट में क्या आने वाला है और क्या नहीं आने वाला है। Strong hybrid, 360 degree camera, ADAS ये नहीं आ रहा है। नमस्कार दोस्तों, welcome to AutoTube India. और आज के वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है भाई उन लोगों के लिए जो maruti swift नई वाली यानी 2024 का वेट कर रहे हैं, क्योंकि इस स्विफ्ट को लेके बहुत सारे मार्केट में रूमर्स हैं और यकीन मानिए मैं आपको बता दूं बहुत सारी गलत खबरें उड़ रही हैं। लेकिन आज सिर्फ पाँच पॉइंट में मैं आपको बता दूंगा कि इस स्विफ्ट में क्या आने वाला है और क्या नहीं आने वाला है। सबसे पहले इसी क्रम में मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि 9 मई को इसका लॉन्च मारुति ने डिसाइड कर दिया है। तो चलिए शुरू करते हैं पॉइंट नंबर वन से। तो पॉइंट नंबर वन में मैं पहले क्योंकि लुक्स की बात करूंगा, बट ऑब्वियस है क्योंकि आप कोई भी कार का इंतजार करते हैं तो पहले उसका लुक्स दिखता है। लुक्स में डायमेंशन वाइज ये पहले से बड़ी होगी, थोड़ी सी चौड़ी भी हल्की फुल्की दिख रही है, बट ये जो डायमेंशन आपको दिख रहा है ये इंटरनेशनल वाला वेरिएंट है। इंडिया में जब ये आएगा तो इसके बम्पर में आगे पीछे में थोड़ी सी काट छाट की जाएगी, यानी थोड़ा सा कम किया जाएगा, थोड़े से नॉर्म्स के हिसाब से, इंडियन नॉर्म्स के हिसाब से उसको रीडिज़ाइन किया जाएगा, लेकिन ये बहुत थोड़ा ही होगा, बहुत ज़्यादा चेंज नहीं देखने को मिलेगा। साथ ही ये आपको वही हार्डटेक प्लेटफॉर्म पे मिलेगी। इसके अलावा जो सी पिलर पे आपको पीछे वाला दरवाज़ा ओपन करने के लिए मिलता था हैंडल, वो अब आपको चारों दरवाजों में ही हैंडल मिलेगा, जैसे एकदम पहले वाली स्विफ्ट में आता था। इसके अलावा नई एलॉय व्हील्स की डिज़ाइन मिलेगी और जो लाइट का जो पूरा सेटअप है वो भी आगे पीछे आपको फुल एलईडी में मिलेगा। अब बताते हैं पॉइंट नंबर दो, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें आपको फ्रेश जेड सीरीज का नया इंजन ऑफर किया जाएगा, जो कि वही 1.2 लीटर का होगा, लेकिन चार की जगह अब ये तीन सिलेंडर में सिर्फ होगा, जो ज़्यादा फ्यूल एफिशिएंट भी होगा, लाइट होगा और साथ ही ये आपको माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आएगा। तो भाई मैं क्लियर कर दूं, ये माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी के साथ आएगा, जैसे आपको सियाज में मिलता था, छोटी मोटर छोटी एक बैटरी होगी जो इसके फ्यूल एफिशिएंसी को इन्हेंस करेगी। नॉर्मल आप हाइब्रिड मत समझना, स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड मत समझना। इसके अलावा आपको वही 90 bhp की पावर मिलेगी और 113 Nm का टॉर्क मिलेगा। साथ ही एक चीज़ और है कि ये आपको 5 स्पीड मैनुअल और 5 स्पीड AMT गियरबॉक्स के साथ मिलेगा। अब बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की, यानी इसके इंटीरियर की। इंटीरियर वही आपको मारुति का सिग्नेचर स्टाइल मिलेगा जो अब ज़्यादातर कारों में ऑफर किया जा रहा है, जैसे बलेनो हो गई, फ्रॉन्क्स हो गई, ब्रेजा हो गई, इवन ग्रैंड विटारा तक में उसी टाइप के इंटीरियर दिए जा रहे हैं। वैसा ही लेआउट आपको मिलेगा, वैसी ही स्टीयरिंग मिलेगी, 9 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा जिसमें आपको एप्पल कारप्ले, एंड्रॉयड ऑटो जो है वो वायरलेस सपोर्टिव होगा, साथ ही ऑटोमेटिक एसी मिलेगा। वो सारे फीचर्स मिलेंगे जो आपको बलेनो में ऑफर किए जाते हैं। साथ ही भैया चौथा पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट है स्पेशली मारुति के लिए, वो है सेफ्टी।
safety में आपको सिक्स एयर बैग्स मिलेंगे, एबीएस मिलेगा, ईबीडी मिलेगा, साथ ही ईएसपी मिलेगा। इसके अलावा थ्री पॉइंट सीट बेल्ट मिलेगा सारे पैसेंजर्स के लिए। तो भाई ये जो सेफ्टी पे स्पेशली मारुति ने ध्यान दिया है, वो अपनी क्रैश टेस्ट रेटिंग को भी सुधारने की कोशिश करेंगे अपने इस प्रोडक्ट्स के साथ। तो भैया पांचवा पॉइंट जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि र्यूमर्स की मैं बात कर रहा था ना, पहला नंबर वन का जो पॉइंट है वो है कि भाई स्ट्रॉन्ग हाइब्रिड नहीं मिलेगा। जो लोग एक फेक खबरें आपको मिल रही थी कि 40 का माइलेज देगी, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, आपको जो माइल्ड हाइब्रिड टेक्नोलॉजी मिलेगी और जो ये नया जेड सीरीज़ का इंजन मिलेगा थ्री सिलेंडर वाला, इसमें थोड़ा सा रिफाइनमेंट आ जाएगा और इससे थोड़ा सा फ्यूल एफिशिएंसी बढ़ जाएगी। जैसे अभी 22-23 का माइलेज आपको मिलता है, वो आपको कहीं ना कहीं 25 से 30 किलोमीटर का, यानी 26-27 के आसपास का मारुति फ्यूल एफिशिएंसी अपनी स्विफ्ट में क्लेम करने वाला है। इसके अलावा एक चीज़ और बता दें कि आपको इसमें 360 डिग्री कैमरा नहीं मिलेगा। बट ऑब्वियस है भाई, वीडियोस तो लोग बना देते हैं कि 360 डिग्री कैमरा आ रहा है, भाई प्राइस भी तो मेंटेन करना है कि सब कुछ आप दे दोगे, ऐसा नहीं होता है। इसके अलावा एडास की भी एक रूमर थी कि एडास भी इसमें मिलेगा, तो भाई ये सारी चीज़ नहीं ऑफर की जा रही है। इंटरनेशनल वेरिएंट में ज़रूर की जाती है, लेकिन इंडिया में ऑलरेडी मारुति के पास तमाम लाइनअप है। कुछ नेक्सा के थ्रू वो सेल करता है, कुछ अपने मारुति सुजुकी के थ्रू सेल करता है, तो ऑलरेडी उनके पास बहुत सारे प्रोडक्ट हैं। तो ऐसे में स्विफ्ट की जो इमेज है उसको अगर बहुत एक्सपेंसिव कर देंगे, ओवर टेन लैक्स कर देंगे, तो उनको सेल्स में कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। तो इसलिए ये जो तीन रूमर्स हैं, specially strong hybrid, 360 degree camera, ADAS, ये नहीं आ रहा है। तो भाई ये पांच पॉइंट थे जो मुझे लगा कि आपको बताना चाहिए, क्योंकि बहुत सारे मैं वीडियोस देख रहा था, लेकिन ये आपको ऑथेंटिक मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ। प्राइसिंग की ज़रूर बात कर लें कि अभी पाँच निन्यानवे की आती है स्विफ्ट, जो कि आपको नौ लाख के करीब जाती है एक्स शोरूम, वो आप लगभग मान लो पच्चीस हज़ार रुपये ज़्यादा हो जाएगी, यानी सवा छः से लेके, लेकिन जो टॉप वेरिएंट है वो लगभग पचास हज़ार तक ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि फीचर्स उसमें ज़्यादा ऐड हो जाएंगे। ऐसे में वो साढ़े नौ लाख तक जा सकता है। तो ये ओवरऑल एक इन्फॉर्मेशन था मारुति सुजुकी स्विफ्ट को लेके, मुझे लगा इसको ज़रूर लेके आना चाहिए, क्योंकि एक ये मिडिल क्लास की बेस्ट चॉइस होती है। भले ही हम प्रीमियम हैचबैक के रूप में बलिनो देखते हैं, फ्रॉन्क्स देखते हैं, लेकिन जो स्विफ्ट है ना, ये बहुत सारे लोगों के दिलों पर राज ऑलरेडी करते आई है, तो इसीलिए मैंने ये स्पेशली वीडियो लेके आया। तो ये जो सारी इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, आपको कौन सी इन्फॉर्मेशन इसमें सबसे अच्छी लगी, मतलब कौन से ऐसे फीचर्स हैं जो अच्छे लगे और किस चीज़ में आपको लग रहा है यार ये ज़रूर मिलना चाहिए था, और जो स्पेशली थ्री सिलेंडर इंजन हो रहा है फोर सिलेंडर से, उसमें कितना फ़र्क पड़ेगा, आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताना।
Please like, share and subscribe, and don't forget to press the bell icon and stay tuned to AutoTube India.